नमस्कार दोस्तों, मैं Ravinder Dubey स्वागत करता हूँ आपका अपने चैनल Ravinder ki Pathshala में। लास्ट क्लास में हमने reasoning के जो शुरुआती चीज़ें थी, जो ट्रायंगल काउंट जैसे करना था, वो हमने देख लिया था। उसमें हमने बेसिक इमेज देखी थी, बेसिक इमेज से किस प्रकार आगे ट्रायंगल्स काउंट किए जाएंगे वो हमने देखा था, और कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हमने लगाए थे। उसके अंत में हमने एक स्क्वायर के अंदर कितने ट्रायंगल होते हैं वो चेक करना देख लिया था। आज हम उसी को आगे लेकर चलेंगे। देखिए, लास्ट क्लास में हमने देखा था कि जब कभी भी इस प्रकार से कोई स्क्वायर हो और उसके अंदर लाइंस खींची हो तो इसमें कितने ट्रायंगल्स होते हैं, तो हमने देखा था वन टू थ्री फोर, और इसका जब हम डबल कर देते हैं तो हमको मिलता था वो एग्जैक्ट नंबर जो इसके अंदर ट्रायंगल काउंट करने पर आएगा। आज उसी से आगे बढ़ते हैं हम और हम दूसरी इमेजेस देखते हैं उसमें क्या होता है। जब कभी दो इमेजेस को जोड़ा जाता है उसके बाद भी कई सारे ट्रायंगल्स बनते हैं और वो पेपर में पूछे जाते हैं। मान लीजिए इनको जोड़कर इस प्रकार से एक नई इमेज बनाई गई, तो जब भी दो इमेज काउंट हो, आ, एक दूसरे में जॉइंट होती हैं तो हमेशा क्या होता है, एक नया ट्रायंगल ज़रूर बनता है, उसको भी देखना पड़ता है। तो अगर इस इमेज में हमें काउंट करना हो तो कैसे काउंट करेंगे, वन टू थ्री फोर, ये तो आपको याद है, यहाँ फोर का डबल एट यहाँ मिल जाएगा, फिर वन टू थ्री फोर और यहाँ पर भी एट हमें यहाँ मिल जाएगा। लेकिन क्या होगा, जब ये मर्ज हुए हैं दो हिस्से तो इससे एक नई इमेज हमें देखने को मिलेगी ट्रायंगल की, जो इस प्रकार बनेगा। एक ये वाला इमेज ट्रायंगल का और एक ये वाला इमेज ट्रायंगल का, दो ट्रायंगल हमें एक्स्ट्रा देखने को मिलेंगे। तो eight plus eight sixteen plus two total eighteen triangle हमें देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब मान लीजिए इसी को हम और ऐड करते हुए चले जाएं, या इसको थोड़ा सा मैं रफ करके दोबारा बनाता हूँ। मान लीजिए इसी में थोड़ा और ऐड कर दें हम ट्रायंगल्स। अब हमने इसके स्क्वायर्स की संख्या बढ़ा दी। अब इस इमेज में कितने होंगे, तो जनरली वही बेसिक लगाना है और इससे आपको आंसर मिल जाएगा। जब भी नॉर्मल होता है तो इसमें कितने होते हैं, ये एट, ये एट और ये एट, ट्वेंटी फोर तो हमें यहाँ से मिल गए। अब बाकी क्या बचा, वही हिस्सा जहाँ से ये मर्ज हो रहे हैं। तो मर्ज जहाँ से हो रहे हैं वहाँ पर क्या होगा, हमेशा कुछ ना कुछ बनेगा। जैसे एक पॉइंट ये, एक पॉइंट ये, एक ये और एक ये। तो जब ये सब ऐड हो जाएंगे तो हमें फोर ट्रायंगल्स एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो टोटल ट्रायंगल इसमें कितने होंगे, ट्वेंटी एट। ठीक है, सेकंड हमने देख लिया, जब भी इस टाइप का कोई भी इमेज हो उसके अंदर क्या होता है, ट्रायंगल्स की संख्या किस तरह काउंट की जाएगी। तो जब भी दो मर्ज होंगे तो पॉइंट्स आपको देखना होगा कि जहाँ पर जो मर्ज हो रहा है वहाँ पर कोई नया ट्रायंगल तो नहीं बन रहा। अगर ऐसा आप कर लेंगे तो इजीली आपको ये क्वेश्चंस समझ में आ जाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं, इसी का एक और प्रीवियस ईयर का एक क्वेश्चन जो आया हुआ है, उसमें आपको ट्रायंगल सर्च करना है। ये कुछ इस तरह से आपको मिलेगा। ठीक है, अब इस इमेज में अगर आपसे काउंट करने को कहा जाए कि बताइए कितने ट्रायंगल होंगे इसमें, तो कैसे काउंट करना है, जनरली वही फॉर्मूला आप यूज़ करें, वन टू थ्री फोर, मतलब डबल एट ये हो गया, एट ये हो गया, एट ये हो गया और एट ये हो गया। ठीक है, थर्टी टू हमें मिल गए। ठीक, अब इसके बाद हम देखेंगे कौन कौन सा मर्ज होने के बाद बना। तो मर्ज जब ये दोनों मर्ज हुए तो एक पॉइंट ये, एक पॉइंट ये, तो दो हमें यहाँ मिल गए, दो हमें यहाँ मिल जाएंगे। ठीक है, उसी तरह से जब ये वाला पॉइंट बना, ये पूरा हिस्सा, तो यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, तो ये दो हमें मिल गए। ठीक है, तो दो, दो चार और दो छः। ठीक है, ये छः ट्रायंगल्स और मिल गए हमें। अब कुछ और ट्रायंगल ऐसे बनेंगे जो अभी हमने देखे नहीं हैं, वो क्या होंगे, आपको बहुत बढ़िया से ढूंढने पड़ेंगे। जैसे अगर ढूंढेंगे आप तो एक आपको बड़ा ट्रायंगल मिलेगा, ये वाला, ये यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर और ये, ये आपको क्या मिलेगा, एक बड़ा ट्रायंगल मिलेगा। सेम उसी तरह से एक आपको ये भी बड़ा ट्रायंगल मिलेगा यहाँ से। ठीक है, दो ट्रायंगल हो गए। और एक सबसे बड़ा ट्रायंगल जो इन चारों इमेज को मिलाने के बाद आपको दिखेगा वो ये वाला ट्रायंगल होगा। ठीक है, तो बेसिक हमने इंडिविजुअली जो हमने काउंट किया आठ आठ हमें वो मिल गए। उसके बाद दो पॉइंट्स पॉइंट्स पे थे हमें छः वो मिल गए, और फिर उसके बाद जो ये बड़े बड़े तीन हमें मिले, तो टोटल इसमें कितने हो जाएंगे, आठ छः, ये मतलब टोटल फोर्टी वन ट्रायंगल आपको इस इमेज में मिल जाएंगे। क्लियर। अब हम चलते हैं इससे आगे। अब आप इमेज प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लगाएं, आपको इजीली काउंट करना आ गया है। ठीक है, अब हम इससे थोड़ा आगे चलते हैं। एक ट्रायंगल में कुछ और ट्रायंगल्स बनते हैं, जैसे कुछ इस तरह से ट्रायंगल बनाए जाते हैं, ठीक है। तो जब भी ऐसा कुछ इमेज आपको मिले जिसके ट्रायंगल के अंदर ही कोई ट्रायंगल बना हो, तो ऐसी जब भी इमेज मिलेगी तो कैसे काउंट करेंगे, क्योंकि अभी ये एक ही है तो आप इजीली काउंट कर लें वन टू थ्री फोर और ये बड़ा वाला फाइव। तो जहाँ पर भी आपको ऐसी इमेज मिलेगी आप सीधा क्या आ, आ, सोच लेंगे कि हाँ इस ट्रायंगल में फाइव ट्रायंगल आपको देखने को मिलेंगे। तो अगर ऐसा ही कुछ हिसाब लगा के एक ही में एक ही इमेज में ये सब आ, दे दिया जाए तो कैसे किया जाएगा उसको देखते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए एक क्वेश्चन बनाया ssc ने इस तरह से, ठीक है। ये इसके अंदर ही और भी ट्रायंगल्स बना सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो उससे कंफ्यूजन नहीं होनी, आ, बिल्कुल नहीं लानी है आपको, बस डिसाइड कर लेना है कि ये कैसा बना, मतलब इसके अंदर पाँच तो होंगे, ठीक है। तो इसके अंदर अगर कितने ट्रायंगल अगर काउंट करना हो तो आप कैसे करेंगे, अगर वो वाला नॉर्मल तरीका आपको याद है तो इजीली आप कर लेंगे। जैसे एक दो तीन चार और ये पाँच, ये अभी अभी हमने देखा कि इसमें तो पाँच होंगे ही होंगे, और बाकी ये छः सात आठ और एक ये बड़ा वाला नौ, ठीक है। तो आगे से ऐसा कोई भी ट्रायंगल आपके क्वेश्चन में आए जिसके ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल बने हो, तो बस याद करें कि उसकी बाउंड्री कितनी है, बाउंड्री से ही आपको आंसर मिल जाएगा। जैसे इसकी एक बाउंड्री ये है, एक ये है, तो इस बाउंड्री में पाँच बनते हैं आपको पता है, और बाहर की बाउंड्री में चार बनते हैं। तो जितनी बाउंड्री होगी चार ऐड करते करते आप आंसर ले आएंगे, ठीक है। एक तो क्वेश्चन इस पर बनता है, ये इम्पॉर्टेंट है, ये याद रखें। और दूसरा एक क्वेश्चन बनेगा जो इस तरह से बनाया जाएगा। इस बार ट्रायंगल्स इस तरीके से बनाए जाएंगे, ठीक है। कुछ इस तरह से इमेज दी जाएगी और आपसे पूछा जाएगा बताइए इसके अंदर कितने ट्रायंगल हैं। तो इसको करने के लिए एक बेसिक ट्रिक मैं आपको दे रहा हूँ, हमेशा वो लागू होगी हर ट्रायंगल में। बस आपको काउंट क्या करना पड़ेगा कि तीनों तरफ से जो एरिया है वो इक्वल आना चाहिए। जैसे यहाँ एक दो तीन ट्रायंगल कॉमन, एक दो तीन ट्रायंगल कॉमन, एक दो तीन ट्रायंगल कॉमन। मतलब अगर ऐसी सिचुएशन में कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो क्या करना है, जितने भी कॉमन आ रहे हैं, जैसे ये थ्री आ रहा है तो इसका थ्री का क्या करना है, स्क्वायर कर देना है। थ्री का स्क्वायर फिर डबल और माइनस फाइव।
ये ट्रिक इसकी है, इसको आप याद रख लें। जो भी आए यहाँ पर कॉमन जो भी आए उसका क्या करेंगे, पहले स्क्वायर करेंगे, फिर डबल करेंगे, उसके बाद जो भी आपको यहाँ पर मिलेगा उसको फाइव से माइनस कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। जैसे क्या करना है इसमें, थ्री का square nine into two minus five, तो nine into two eighteen minus five जब हम करेंगे तो हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, सीधा थर्टीन। ठीक है, ये हमारा क्या होगा, आंसर हो जाएगा। ठीक, मान लीजिए एक क्वेश्चन और अगर इसी तरह का देखें हम, वो इसी पर बनता है, इसी इमेज को और एक्सपांड कर दिया जाता है इस तरह से। तो अब बताइए इसमें कितने ट्रायंगल्स होंगे। ये कुछ इस तरह से बना दिया गया। ठीक है, तो बेसिक वही है। अब ये और कितने ही बना ले, आपको घबराना बिल्कुल नहीं है। सिंपल मेथड वही लगाना है जो अभी अभी हमने लगाया। सिंपल क्या करना है, जो भी इसका कॉलम बेस हो, कॉमन आए, उसका स्क्वायर करें, डबल करें और माइनस फाइव कर दें। जैसे कितना होगा इसका, one two three four, one two three four, one two three four, four four है हर जगह, तो फोर का क्या होगा, स्क्वायर, फिर डबल, फिर माइनस फाइव, तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन इंटू टू मतलब थर्टी टू हो जाएगा, और थर्टी टू माइनस फाइव तो ट्वेंटी सेवन इसका आंसर हो जाएगा। क्या आपको ये समझ में आया? इस टाइप के क्वेश्चंस हर एग्ज़ाम में, रेलवे में भी आपको हर शिफ्ट में एक ना एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा, तो आप इसको बहुत अच्छे से करें। इस ट्रायंगल से क्वेश्चंस ज़्यादा पूछने की पॉसिबिलिटी होती है क्योंकि कन्फ्यूज़न ज़्यादा आती। ठीक है, कुछ नहीं करना है, बस काउंट कर लेना है, स्क्वायर डबल माइनस फाइव। ठीक, अब हम चलते हैं आगे। अब हम देखते हैं कि स्क्वायर्स कैसे काउंट करते हैं। ट्रायंगल्स हमने देख लिए लगभग सारे, इससे ज़्यादा बाहर आपसे कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा ट्रायंगल काउंट करने के लिए, बस उसी इमेज से ही आप हर सभी चीज़ में काउंट कर पाएंगे। अब हम वर्ग कैसे काउंट करना है वो देखते हैं। जैसे हमने ट्रायंगल की बेसिक इमेज देखी थी कि एक ट्रायंगल के हमने देखे थे सबसे फर्स्ट क्लास में, जिसमें किस तरह से काउंट किया जाएगा, उसी तरह से हम स्क्वायर की भी एक बेसिक इमेज देखेंगे कि कितने स्क्वायर किस हिस्से में बनेंगे। तो ये है उस स्क्वायर की बेसिक इमेज। ठीक है, जब भी इस तरह से कुछ बनता है तो उसमें कितने वर्ग या स्क्वायर होते हैं, तो वन टू थ्री फोर, ये तो आपको डायरेक्ट दिख रहा है, और एक ये बड़ा वाला। ठीक, तो इस इमेज में कितने स्क्वायर्स मिल गए हमें, सिंपल फाइव स्क्वायर्स देखने को मिल गए। ये आगे काम आएगा आ, क्योंकि कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें इस तरह सा एक कट दिया जाता है या फिर उसको शेप दे दी जाती है, फिर पूछा जाता है। ठीक, नॉर्मली अगर हमें जो एग्ज़ाम में ज़्यादा देखने को मिलता है वो कुछ इस तरह से क्वेश्चंस पूछता है। कई लाइंस होंगी, इनको कॉलम बोला जाता है, ये जो वर्टिकल है और ये जो हॉरिजॉन्टल है इनको बोला जाता है रोज़। ठीक है, अभी हम क्योंकि सीख रहे हैं तो हम इक्वल लेके चलते हैं। मान लीजिए इसमें आपसे पूछ लिया गया कि बताइए इसमें कितने स्क्वायर्स हैं, तो आप कैसे काउंट करेंगे? सिंपल काउंटिंग करने, one two three four, horizontally भी कर लें, वन टू थ्री फोर और वर्टिकली भी कर लें। इससे क्या होगा, जब आप ये करेंगे तो आप इसको करना क्या है, जो भी मैक्सिमम काउंटिंग होगी, मतलब मैक्सिमम कॉलम का हिस्सा होगा और मैक्सिमम रो का हिस्सा होगा, उसको आपस में मल्टीप्लाई करते हुए उल्टे क्रम में आना है या डिसेंडिंग ऑर्डर में आना है। जैसे फोर इंटू फोर, फिर प्लस, फिर ऐड भी करना है इन सबको, four into four plus three into three plus two into two plus one into one. ठीक है, जब ये आप कर लेंगे तो क्या कर लेंगे, simple four into four sixteen plus three into three nine plus two into two four plus one into one. ठीक है, टेन और थर्टीन टोटल आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर? तो इसमें कितने होंगे, थर्टीन स्क्वायर्स होंगे। ठीक है, क्लियर हो रहा है। मान लीजिए अब क्वेश्चन थोड़ा चेंज कर दिया जाए, इस बेसिक इमेज पर ही आधारित सभी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इस बार मान लो क्वेश्चन इस तरह दे दिया, इस तरह मान लीजिए आपको क्वेश्चन पूछ लिया। ठीक है, अब बताइए इसमें कितने होंगे, तो सिंपल वही आपको करना है, क्योंकि अभी ये दोनों तो हमने देखा इसमें पाँच होते हैं, आपको पता है, क्योंकि बेसिक इमेज अभी हमने देखी है। ठीक है, ये आपको पता है कि इसमें कितने होते हैं, पाँच होते हैं, तो इनको तो हमें काउंट करने की नीड ही नहीं है, क्योंकि हम पहले ही देखते ही बता देंगे इसमें कितने हैं, पाँच हैं। हमें बेसिकली क्या काउंट करना पड़ेगा वो, तो उसमें बेसिक हमने क्या देखा, पहले वन टू थ्री फोर, ये फोर है और ये वन टू थ्री, ये थ्री है। क्या करें, डिसेंडिंग ऑर्डर में मल्टीप्लाई करते हुए आ जाएं मैक्सिमम से। जैसे फोर की मल्टीप्लाई थ्री से होगी, फोर इंटू थ्री प्लस यहाँ three into two, three into two, फिर प्लस फिर टू इंटू वन, क्योंकि उसके बाद कोई रो है ही नहीं। ठीक है, टू इंटू वन, तो क्या होगा, अभी दोबारा समझें, वन टू थ्री फोर था, वन टू थ्री फोर था, फोर की मल्टीप्लाई थ्री से हुई, फिर थ्री की टू से हुई, फिर टू की वन से हो गई, और यहाँ से जब हम ये कर लेंगे उसके बाद इनको ऐड हो कर देना होगा और आंसर मिल जाएगा। जैसे फोर थ्री जा ट्वेल्व प्लस थ्री टू जा सिक्स प्लस टू वन जा टू। ठीक है, तो ये कितने होंगे टोटल, ट्वेंटी तो हमें इनमें से मिल गए जो हमने नॉर्मल काउंट किया। उसके बाद ट्वेंटी प्लस ये जो फाइव फाइव थे ये और ऐड हो जाएंगे, टोटल हो जाएगा आपके पास थर्टी स्क्वायर। क्लियर? तो स्क्वायर्स की गणना कैसे की जाएगी आपको क्लियर हुआ। अब एक और इमेज देखते हैं जो एसएससी के सीएचएसएल में भी और सीजीएल में भी और रेलवे में भी आई है। कई इमेज जब जुड़ती हैं तो एक अलग इमेज बनती है। ये क्वेश्चन हमने अभी देखा। उसी प्रकार से इसमें भी कई इमेज जुड़ेंगी और उनसे कई इमेजेस बनाई जाएंगी। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा इस इमेज में कितने स्क्वायर्स हैं। तो काउंट करने का बेसिक तरीका वही है जो आपने सीख रखा है। सिंपल ये हैं, इसमें कितने होंगे पाँच, इसमें कितने होंगे पाँच, इसमें कितने होंगे पाँच। ठीक है, तो ये पाँच पाँच हमने नॉर्मली काउंट तो कर लिए, लेकिन इसमें से हमें वो माइनस करने पड़ेंगे जो क्या आ गए, कॉमन आ गए, जो तीनों में ही काउंट हो गए। तो कॉमन वालों को क्या करना पड़ेगा, माइनस करना पड़ेगा। जैसे हमने जब ये वाला काउंट किया और सेम ये वाला भी काउंट किया, तो ये वाला जो हिस्सा है ये हमने दोनों में काउंट कर लिया। ठीक है, तो एक तो ये माइनस होगा, फिर उसी तरह सेम हमने इस वाले को इसमें भी काउंट कर लिया, इसमें भी, तो एक ये भी माइनस होगा। ठीक है, तो पाँच पाँच दस पाँच पंद्रह, पंद्रह में से दो माइनस करेंगे, आंसर होगा आपका टोटल तेरह। ठीक है, इस इमेज में कितने ट्राई वर्ग होंगे या स्क्वायर होंगे, तो तेरह स्क्वायर होंगे। क्लियर हुआ? अब हम चलते हैं आगे। अब मान लीजिए पहले वाले कॉन्सेप्ट की तरफ ही हम चलें और तीनों को मर्ज करें, ट्रायंगल भी मर्ज कर दें और स्क्वायर भी मर्ज कर दें, तब आपको क्या देखने को मिलेगा, कुछ इस तरह से इमेज बना देते हैं। और इसके अंदर हम बना दें ये वाली इमेज। अब बताइए इसके अंदर कितने स्क्वायर होंगे और कितने ट्रायंगल होंगे। अगर ऐसा क्वेश्चन बन गया तो नॉर्मली सिंपल आपको वही करना है। इसके अंदर कितने मिलेंगे आपको, फाइव मिलेंगे, क्योंकि हमने अभी देखा है। ठीक है, वर्ग कितने हैं, तो वर्ग एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन, तो पाँच इंटू तीन आएगा पहले, फिर four plus four into two आएगा, फिर प्लस थ्री इंटू वन, ठीक है। इन सबको ऐड करें, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन प्लस फोर टू ज़ा एट प्लस थ्री वन ज़ा थ्री, ठीक है। जब ये हो जाएगा तो आपका आंसर कितना मिलेगा आपको, जब इसको अभी ऐड कर लेंगे आप, आ, जैसे five three eight, eight eight sixteen, sixteen और थर्टी वन, आपका टोटल आंसर क्या मिल गया, थर्टी वन, ठीक है। तो नॉर्मल ये काउंट कर लेना, फिर ये काउंट कर लेना, आपका ये आंसर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक। अब हम नेक्स्ट देखते हैं रेक्टेंगल कैसे काउंट करते हैं या आयत कैसे काउंट करते हैं। बिल्कुल इजी तरीका है, जैसा अभी आपने देखा उसी टाइप का ही है, लेकिन थोड़ा सा चेंज है। मान लीजिए यही इमेज है और इसी में से आपसे क्या काउंट करने को कह दिया, आयत या रेक्टेंगल काउंट कीजिए। तो आप क्या करेंगे, सिंपल जितना भी ये हिस्सा है वो लिखेंगे पहले नंबरिंग वन टू थ्री फोर, ऐसे ही वन टू थ्री ऐसे कर लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, जितने भी रो हैं उन रोज़ को ऐड कर लेना है और जितने भी कॉलम्स हैं उन कॉलम्स को ऐड कर लेना है और दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देना है। जैसे वन टू थ्री फोर इन सभी को ऐड करेंगे तो टेन हो जाएगा। उसी तरह वन टू थ्री इन सभी को ऐड करेंगे तो सिक्स हो जाएगा। जब हम टेन को सिक्स से मल्टी मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिक्सटी आपको क्या मिलेंगे, रेक्टेंगल मिलेंगे, ठीक है। तो इसमें कितने रेक्टेंगल हैं, टोटल सिक्सटीन रेक्टेंगल मिलेंगे, साठ रेक्टेंगल मिलेंगे। बात क्लियर? इजी होता है बहुत अगर ये आपको समझ में आ जाए, ठीक है। उसके बाद आप देखें इमेज और ट्विस्ट कर दिया जाएगा, जैसे इस तरह से कोई इमेज बनाई, उसके अंदर इस तरह से हिस्से करते चले गए। अब इसमें कितने होंगे स्क्वायर वो बताइए। तो अगर स्क्वायर काउंट करना हो तो भी इजी हो जाता है, रेक्टेंगल काउंट करना हो तो भी इजी हो जाता है, लेकिन इसमें हम अभी क्या बेसिकली याद करेंगे, स्क्वायर। स्क्वायर काउंट करने का बेसिक फंडा इसको हमने देखा था, इसके अंदर कितने स्क्वायर होंगे, पाँच, फिर उसके बाद पाँच, फिर उसके बाद पाँच, टोटल कितने होंगे, पंद्रह, ठीक है। मान लीजिए इसी इमेज में आपसे पूछ लिया आयत कितने होंगे, ठीक है। तो जब आयत पूछा जाता है तो आयत के समय हम इसको काउंट नहीं करते, आयत इसमें कितने मिलते हैं हमको, चार, ठीक है, क्योंकि स्क्वायर्स को हटाकर हम जो काउंट करेंगे वो आपका आयत होता है। बात क्लियर हुई? तो आयत को काउंट करने का हमने नॉर्मल तरीका देख लिया, रो और कॉलम्स की क्या कर दें, ऐड करके मल्टीप्लाई कर दें, आपका आंसर मिल जाता है। आपको कैसा लगा वीडियो बताइए। हम धीरे-धीरे reasoning के सारे टॉपिक्स एक-एक करके कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अपना सपोर्ट दें। नमस्कार।